दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल से जूने के लिए सब्सक्राइब करें सीजी टेक चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आल नोटिफिकेशन के आप्शन को आउन करने ताकि सबसे पहले हमारे वीडियो की जानकारी मिलें नमस्तों सीजी टेक मैं आपने बहुत-बहुत स्वागत्त थे स्भी आपट्रिकर नहीं पता होता हैं तो इसी की टापिक पे आज्टकी वीडियो में बात करेंगे दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर न्यूं очень को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर के टाकि सबसे पहले नौस 47 श्टार्ट करती है टो स्थे डिया हुआ कि दोस्तों यह मैंने वाट्ट आपन कर लिए हैं का सबसे पहला जो ट्लिक मैं बताने वाला हूं आप इमेज क्वालिटी को उपर जब भी पहले आप जिस person को image भीजना चाहते हैं उसके chat वाले option पर open आ जाएंगे उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो यह पीन का जो option है उसको click करेंगे यहाँ पर यह documents का जो option है उसको touch करेंगे और उसके बाद जो भी image आपको भीजना है उसको select कर लेंगे तो जैसे मैं यहाँ पर एक image select करता हूँ यह देखिए यहाँ पर एक image है यह 1.26 MB का है तो इसको मैं भेजूंगा तो सामने वाले को same size में और same quality में वो image मिलेगा second जो tricks है वो मैं status के बारे में बताऊंगा तो मालेजी किसी ने बहुत सारा status में image upload किया है और उसमें कोई image आपको पसंद आया लेकिन वो forward अपने touch करते करते बहुत आगे निकल गया तो previous कैसे आना है तो suppose मैंने एक status देखा यहाँ पाँ touch करते गया करते गया अब यह मैं आगे आगे सपोज इसके पहले वाला status मुझे check करना है तो आप just जो screen है इसके left side को आप touch करेंगे यह left side को touch करेंगे तो previous होते जाएगा और right side को touch करेंगे तो जो status है वो forward होगा left side यह मैंने touch किया तो previous आते गया और right side यह touch किया तो यह forward होते गया अगला जो trick से है वो है pin option मालीजे किसीक message आपके लिए बहुत important है आप उसके हर message को screen करना चाहते हैं उसका कोई भी message miss नहीं करना चाहते है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे उसके chat के उपर ऐसा long press करेंगे जैसे ही उसमें right tick हो जाएगा उपर में देखेंगे तो यहाँ प आप उसका message जो है हमेशा scene कर सकते हैं अगला जो trick से है वो है start message यह इसको आप bookmark भी बोल सकते हैं माल लीजे किसी message आपके लिए बहुत important है तो suppose आप किसी message को select कर लीजे जैसे यहाँ पर मैं एक message select कर लेता हूँ माल लीजे यह जो image है यह बहुत important है तो इसको यहाँ पर bookmark का option दिखा रहा है star का वहाँ पर आप star पे click कर देंगे तो यह जो message है आपका bookmark पे हो जाएगा और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर right side में three dots है उसके उपर click कर देखेंगे और यहाँ पर start message है start message पर आप आएंगे तो यहाँ पर जिस message को आपने start किया है वो यहाँ पर list में आ जाएगा तो इस तरीके से आप अपना important message को यहाँ पर start mark करके यहाँ पर ला सकते हैं अगला जो trick है वो है text के उपर माली जी आप किसी को message भेजते हैं और आप उसको bold करना चाहते हैं उस text को bold करना चाहते हैं माली जी यहाँ पर मैं कोई message टाइप करता हूँ hello dear अब आप चाहते हैं कि यह जो message है bold हो जाया तो starting और ending पर आप start लगाएंगे तो यह starting पर मैंने एक start लगा है यहाँ पर ending पर एक start लगा है यह bold text में चला गया अब माल लीजे आप इसको italic में convert करना चाहते हैं या फिर italic text भेजना चाहते हैं तो यहाँ पर आप underline डालेंगे उसके बाद same message को type करेंगे जो भी message आपको type करना है उसके बाद same underline यहाँ पर भी डालेंगे तो यह देखिए text जो है वो italic में convert हो गया अगर आप italic में convert करने के बाद इसको bold में भी रखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप same style लगा देंगे text के पहले और text के बाद में तो यह italic plus bold हो जाएगा यह देखिए तो इस तरीके से आप अलग-अलग text में भेज सकते हैं अगला जो ट्रिक्स है वो है live location जिसके बारे में काफी लोगों को पता है बट जिन लोगों को नहीं पता यह उन लोगों के लिए है तो माल लिजे आप किसी को अपना live location भेजना चाहते हैं उनको पता नहीं कि आप कहाँ पर stay है तो आप उनको live location कैसे भेजेंगे तो यहाँ पर यह pin का option है pin के option पे जाएंगे और यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर location का option है इस location के option को click करेंगे उसके बाद यह थोड़ा सा wait करेगा आपका जो live location है वो GPS के थूरू track करेगा उसके बाद यहाँ पर देखेंगे share live location share live location को आप click करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप जितने time तक अपना live location है उसको live रखना चाहेंगे यहाँ पर आप select कर लेंगे फिर उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर send का option है उसको send कर देंगे तो इस तरीके से आप अपना live location उतने time तक के लिए उसको show करा सकते हैं अगला जो trick है वो है media auto download को कैसे control करें कभी कभी क्या होता है कि आपके पास unuses, image, videos और बहुत सारे कुछ कुछ आ जाते हैं जिसका आपको ज़रुरत नहीं होता है तो आप उसको कैसे control करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे right side में triple dot है उसको click करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप setting पे जाएंगे, setting में जाने के बाद यहाँ पर आप आएंगे data storage and uses पे आएंगे और यहाँ पर आप देखेंगे तो media auto download का option है उसमें से देखेंगे when using mobile data तो यहाँ पर आप अगर आपके में check होगा तो उसको uncheck कर देंगे उसके बाद secondary when connected on wifi अगर आपका mobile जो है wifi पर connect होगा तो क्या क्या डाउनलोड होगा वो आप अपने हिसाब से यहाँ पर control कर सकते हैं अगर आपको कोई चीज़ डाउनलोड नहीं करतना है तो आप सभी को uncheck कर लेंगे और उसके बाद well roaming अगर आप roaming पे हैं तो roaming पे आपको कोई चीज़ डाउनलोड करना है या फिर डाउनलोड नहीं करना है तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर उसको check और uncheck कर सकते हैं तो इस तरीके से आप अपना मीडिया डाउनलोड जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं अगला जो trick से है वो है notification के उपर क्या होता है कि कभी कभी किसीक message बहुत ज़्यादा आता है बहुत सारी groups वोगे रख message आता है उसका notification बार-बार आपको irritate करते हैं तो उस notification को आप कैसे mute करें तो उसके लिए आपको सबसे पहले उसके उपर long press करना है जिसका भी chat को आपको mute करना है तो यह मैंने long press किया उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो pin के just second option पर यहाँ पर volume के एक logo बना हुआ है उसको आप click करेंगे उसके बाद यहाँ पर mute notification for option open हो जाएगा यहाँ पर minimum 8 hours स तक के लिए आप उसको mute कर सकते हैं तो जैसे ही आप one years के लिए mute कर देंगे वो one years तक के लिए mute हो जाएगा अगला जो tricks है वो है group के topic पे कभी कभी क्या होता है कोई unknown person कोई भी group बनाता है WhatsApp पे और वो आपको add कर लेता है वो भी आपके बिने permission के आप किसी भी group पे add हो जाते जाएंगे और यहां पर account पे जाएंगे और उसके बाद privacy पे जाएंगे privacy के जाने के बाद आप देखेंगे तो सबसे नीचे यहां पर group करके option लिखा हुआ है उसको click करेंगे अभी क्या है everyone है मतलब कोई भी मुझे group पे add कर सकता है unknown person भी group बना के मुझे add कर सकता है तो यहा आप add हो सकते हैं और इसके बाद my contact expect जो है इसमें आप जितना भी contact को select करेंगे उसमें से कोई person group बनाता है तो वो आपको add कर सकता है उसके लावा कोई और group पे add नहीं कर सकता तो आप यहां पर उसको select करने के बाद यहां पर आप done कर सकते हैं अगला जो trick है वो है chat backup के उप पर कभी कभी क्या होता है कि आपको handset change करना पड़ जाता है आप चाहते हैं कि आपका जो whatsapp chat है वो as it is मिले आपको तो आपको backup कैसे तयार करना है तो यहां पर right side में देखेंगे उपर में three dots क्लिक करेंगे उसके बाद setting पे जाएंगे setting में जाने के बाद यहां पर chats के option पे जाएंगे उसके बाद नीचे पे देखेंगे यहां पर chat backup है chat backup को आप click करेंगे और यहां पर आप नीचे में Google Drive setting पे देखेंगे तो Google Drive account पे Google account पे आप अपना email डाल देंगे जिस email ID पे आपको chat backup ready करना है उसके just उपर पर देखेंगे तो आप backup to Google Drive है इसको आप weekly लेना चा सकते हैं monthly backup लेना चाहिए monthly backup ले सकते हैं अपने recording उसको set कर सकते हैं उसके बाद यहां पर आप जो भी weekly या daily जो भी select कि रहेंगे यह auto backup ले लेगा या फिर आप यहां पर जैसे आज की date पर आपको backup करना है तो यहां पर आप simply click करेंगे यह auto backup ले लेगा तो इस तरीके से वो भी backup के रूप में store हो जाएगा अगला जो ट्रिक्स है वो है media visibility के बारे में WhatsApp पर जो भी images वोगिर आते हैं वो आपका gallery पे show करता है उसको invisible या height कैसे करना है तो यहां पर आप देखेंगे right side में three dot है उसके बाद यहां पर आप setting पर जाएंगे और उसके बाद chat के option पर ज इसके बाद जो भी आपके WhatsApp पे images वगिर आएंगे वो आपका gallery पे show नहीं करेगा जैसे ही मैंने uncheck कर दिया इसके बाद जो भी WhatsApp पे images वगिर आएंगे वो मेरे phone gallery में show नहीं करेगा तो इस तरीके से आप media visibility को control कर सकते हैं तो दोस्तों आज का मेरा WhatsApp का interesting tricks और वीडियो है वो आ आइक सब्सक्राइब से जोग करें जय ही जय भाए